तो इस स्वागत है आपका की में, और मेरे पीछे आप देख सकते हैं Key Monastery को। और अभी मैं करीबन साढ़े तेरह हजार फीट हाइट पर हूं। तो पहले हम देखेंगे Key Monastery को और उसके बाद हम देखने जाएंगे एशिया का सबसे हाईएस्ट suspension bridge देखने के लिए, चीचम ब्रिज देखने के लिए। तो इन सभी चीजों के बारे में देखते हैं आज के इस व्लॉग में।
spiti valley की सबसे बड़ी मोनेस्ट्री Key Monastery, जो अपने आप में एक पूरा का पूरा स्मॉल टाउन है। और चीचम ब्रिज और Key Monastery आपको दिखाता हुआ मैं हूँ दीपक।
तो जी अभी बजे सुबह के नौ बजकर दस मिनट और मेरे पीछे आप देख सकते हैं Key Monastery को। तो आज सुबह करीबन साढ़े पाँच बजे उठकर
Key Monastery से ट्रैकिंग कर कर मैं यहाँ पर टॉप पे आ गया था, ताकि जो फोटो मैंने इंटरनेट पर देखी थी उसे रियल में देख सकूं। और अभी भी मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि जो फोटो मैं सिर्फ इंटरनेट में देखा करता था उसे आज मैं रियल में देख रहा हूँ। तो साढ़े पाँच बजे यहाँ आकर मैंने फोटोज खींची, वीडियोस बनाए और जी भर के Key Monastery को देखा। तो अब मैं वापस जा रहा हूँ नीचे Key Monastery की तरफ। अब मैं आपको अंदर से Key Monastery दिखाऊंगा और जहाँ पे मैं रुका था, ऊपर में रुका था, Key Monastery के टॉप पर रुका था, तो मैं रूम भी आपको दिखाता हूँ। और Key Monastery देखने के बाद हम निकलेंगे एशिया का सबसे हाईएस्ट suspension bridge देखने के लिए, चीचम ब्रिज देखने के लिए। तो जिस सामने है Key Monastery, तो यहाँ ऊपर मेरा रूम है, तो मैं ऊपर रह रहा हूँ Key Monastery में। और इसके अलावा जो Key Monastery है ये पूरी पूरी हिल के टॉप पर बसी हुई है। तो मैं सुबह इस रास्ते से ट्रैकिंग करके यहाँ ऊपर आया था टॉप पर, ताकि ये व्यू ले सकूँ मैं Key Monastery का। इसके अलावा यहाँ साइड में जो आप रिवर देख रहे हैं ये है स्पीति रिवर और ये माउंटेन है, माउंटेन के टॉप पर है बर्फ। इसके अलावा यहाँ खेत देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं यहाँ से। और इस तरफ है की विलेज और इस तरफ के पहाड़ देखिए थोड़े पत्थर पत्थर से बने हुए ऐसे लग रहा है। तो जी इस रास्ते से मैं ट्रैकिंग करके ऊपर गया था व्यू देखने के लिए।
और यहाँ है Key Monastery और इस रास्ते से मैं आया था और इस रास्ते से ऊपर गया था ट्रैकिंग करके।
इसके अलावा जो Key Monastery है वो spiti valley की सबसे लार्जेस्ट मोनेस्ट्री है, Key Monastery.
तो जी फाइनल में आ गया ऊपर, तो पीछे है मोनेस्ट्री का गेट और यहाँ से व्यू देखिए।
तो जी अभी मैं मोनेस्ट्री के अंदर हूँ। टोटल तीन मंजिलें हैं, एक नीचे और अभी मैं दूसरी मंजिल पर आया हूँ। और दूसरी मंजिल पर यहाँ पर आ, सर है, मॉन्क है, तो ये सबको यहाँ पर जो भी विजिटर आते हैं उनको हर्बल टी पिलाते हैं। तो थोड़ा सा टेम्पल के बारे में, यहाँ पर एक टेम्पल है तो उनके बारे में थोड़ा सा बताएंगे हमें।
और यहाँ जो टेम्पल है ना, तो वो रहता है प्रेयर रूम रहता है, जैसे कि कुछ स्पेशल प्रेयर जैसे लॉन्ग लाइफ प्रेयर, वो सारे इस रूम में किए जाते हैं। और इस रूम में साइड में एक स्तूपा होगा और दूसरे साइड में एक मूर्त होंगे जो कि कंपेशन बुद्धा जी के रहते। और दूसरे साइड में जो स्तूपा है वो यहाँ के जो डायरेक्टर या बुद्धिज्म में एक ग्रेट ट्रांसलेटर लोचावा जी के सेवनटीन अवतार की याद में बनाई गई स्तूपा है।
और ये यहीं यहीं की बात कर रहे हैं ना?
हाँ जी।
यहीं। इसके अलावा अभी हम तीसरी मंजिल पे गए गए थे तो वहाँ के बारे में बताएंगे आपको।
वहाँ पे भी दो टेम्पल्स रहते हैं। एक टेम्पल जो है मेमोरियल स्तूपा है, यहाँ के जो डायरेक्टर लोचावा जी के अठारहवें अवतार की याद में बनाई गई स्तूपा है। और दूसरा दलाई लामा जी का रूम माना जाता है। जब नाइनटीन सेवेंटी टू में पहली बार यहाँ मोनेस्ट्री में पधारे वो उस समय उसी रूम में ठहरे थे।
ओके, thank you झूले। और thank you Buddhism में क्या कहते हैं?
बुद्धिज्म में थुकजे छे।
थुकजे छे। ओके, थुकजे छे।
इन स्पीति में जांगसोंग।
जैंगसो वो किस में?
स्पीति में।
स्पीति में
यहाँ के लोकल बोली में जांगसोंग।
जांगसोंग और बुद्धिज्म में थुकसे, थुकसे से। ओके।
जब बजे दोपहर के दो, तो अभी मैं मोनेस्ट्री में लंच कर रहा हूँ, खाना खा रहा हूँ। और आज खाने में है पुलाव और सूप। और मेरे सामने एक मंक बैठे हैं, तो उन्होंने बनाना बनाया है ये खाना। और हर अभी मोनेस्ट्री में कितने मंक होंगे टोटल?
टोटल टोटल तो तीन तीन सौ है, साढ़े तीन सौ।
साढ़े तीन सौ मंक है। और हर मंक का ऐसा एक साल के लिए बनाना होता है खाना, ड्यूटी होती है।
दो मंक है ना।
अच्छा, दो मंक की हर साल।
हर साल।
आज ये आपका साल पूरा होगा, उसके बाद दूसरे दो मंक, अच्छा, ओके।
दूसरा बंदा आएगा।
तो इस किचन अभी हम जहाँ थे वहाँ पे साढ़े तीन सौ मंक्स का खाना डेली बनता है।
अभी नहीं, अभी तो एक सौ अस्सी होगा टोटल, उतना मंक है।
अच्छा, टोटल उतना अभी यहाँ पर एक सौ अस्सी है।
तो जब भी मैं जा रहा हूँ Key Monastery के किचन में, आपको ले सकता हूँ भैया वीडियो में? आपको ले सकता हूँ वीडियो में? तो ये है Key Monastery का किचन और ये है दोनों मंक्स है जिनका एक साल के लिए ड्यूटी लगा है खाना बनाने में। वो लगभग यहाँ पर हर रोज़ डेली दो सौ मंक का खाना बनता है किचन में।
बट आज संडे था तो कम था।
आज संडे था तो कम था।
कम था, बाहर थे।
अच्छा, संडे को बाहर होते हैं।
पूजा करने चले चला जाते बाहर गांव में ना, वहाँ चला गया सत्तर अस्सी लोग।
हाँ हाँ, वरना डेली दो सौ का बनाना पड़ता है।
यस, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो सौ करीब।
दो सौ, ओके ओके। थुकचे छे थुकचे छे, ओके। तो जब अभी मैं फ़िलहाल हूँ Key Monastery के ऊपर, और Key Monastery में टोटल तीन मंजिलें हैं। एक तो यहाँ पर जहाँ मैं नीचे से आया, और यहाँ से जाना है जहाँ कैमरा अलाउड नहीं है, जहाँ पर मैंने हर्बल टी पी थी। और इसके अलावा यहाँ पे है किचन, जहाँ मैं अंदर अभी जाके आया, खाना खाने गया था। और ऊपर मेरा रूम है मोनेस्ट्री का, जहाँ पर मैं स्टे कर रहा हूँ। तो अब मैं, मैं अपने रूम में जा रहा हूँ। तो जब मैं आपको Key Monastery में जहाँ मैं स्टे कर रहा हूँ वो जगह दिखाता हूँ। तो अभी मैं नीचे था, तो यहाँ सीढ़ियों से मैं ऊपर आया। तो साइड में आपको यहाँ दिख जाएंगे वॉशरूम, इसके अलावा यहाँ पर है रूम, और इस तरफ भी रूम है। तो यहाँ पर आपको बेड मिल जाएंगे। और ये है मेरा मेरा वाला रूम जहाँ पर मैं रह रहा था। तो ये था मेरा बेड। बेड साफ़ सुथरा है, कंबल मिल जाएंगे आपको दो। इसके अलावा एक टेबल है, नीचे मैट है, एक अलमारी दिख जाएंगी जिसमें आपको अगर कुछ रखना है तो रख सकते हैं, और लाइट दो। मेरा एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा था, आप यहाँ रुक सकते हो। इसके अलावा यहाँ एक और भी रूम है दूसरा। और मेन चीज़ कि जैसे आप रूम के बाहर निकलोगे तो आपको एक खूबसूरत सा व्यू दिखेगा। अगर मेरे पास ज़्यादा टाइम होता ना तो मैं यहाँ और एक दिन रुकना चाहता था कि बहुत ही शांत पीसफुल जगह है। और एक दिन का जो मुझसे चार्ज लिया मोनेस्ट्री ने वो लिया सिर्फ पाँच सौ रुपये, जिसमें डिनर भी आ गया, लंच भी आ गया, ब्रेकफास्ट भी आ गया। तो अगर आप Key Monastery आते हो तो यहाँ रुक सकते हो, बहुत अच्छी जगह है रुकने के लिए Key Monastery के अंदर। तो अब चलते हैं चिचम ब्रिज। तो जब अभी बजे है दोपहर के एक, तो अब मैं जा रहा हूँ चिचम ब्रिज। तो Key Monastery तो पीछे है, तो Key Monastery से चिचम ब्रिज का जो डिस्टेंस है वो करीबन सात या आठ किलोमीटर का है। तो अब देखता हूँ कि इस रास्ते मुझे लिफ्ट मिल जाए। पर इसके अलावा यहाँ पर देखिए पाइप पानी का बिछाया हुआ है और पेड़ लगे हुए हैं। तो ऐसा मैंने टाबों में भी देखा था, पहाड़ पर बहुत सारे पेड़ लगाए थे और वहाँ पे पाइपलाइन रखी हुई थी। वो इसलिए कि यहाँ ज़्यादातर लैंड स्लाइडिंग होती रहती है, तो उसे रोकने के लिए पेड़ लगाते हैं। और एक चीज़ वो कि यहाँ पर पेड़ है ही नहीं, I think. मैंने दूर दूर तक देखा तो यहाँ पर बहुत कम पेड़ है, एक दो मुझे दिखे थे बस पेड़।
तो जी फाइनली दो बजे मैं पहुंच चुका हूँ एशिया के सबसे हाईएस्ट suspension bridge. तो मेरे पीछे आप देख सकते हैं। तो वहाँ की monastery के बाहर जैसे थोड़ा मैं निकला तो मुझे लिफ्ट मिल गई थी। एक ड्राइवर थे जो टूरिस्ट को घुमाने के लिए यहाँ आए थे। तो इस चीज़ के लिए मैंने उनको पैसे भी दिए भैया को, लेकिन वो ले नहीं रहे थे, फिर भी मैंने किसी तरह उनको दिए। तो जी ब्रिज के उस तरफ एक किबर, ये और रास्ता जाता है किबर की तरफ, और किबर जाना जाता है विंटर में स्नो लेपर्ड की स्पॉटिंग के लिए। तो ज़्यादातर टूरिस्ट विंटर के टाइम किबर आते हैं स्नो लेपर्ड देखने के लिए। और इस तरफ अगर आप आओगे तो ये रास्ता जाता है चीचम गांव की तरफ। तो इस तरफ है चीचम गांव। इसके अलावा ब्रिज पर आपको दो वेन दिख रही होंगी, एक और ये दो। तो अगर आप यहाँ आकर कुछ खाना खाना चाहते हो तो यहाँ आपको फूड मिल जाएगा इन दोनों दोनों वेनों में। तो जी अब मैं जा रहा हूँ चीचिम ब्रिज के ऊपर। तो ये है चीचिम ब्रिज और इसकी तारें यहाँ पीछे खींची हुई है। तो फाइनली आ गए मैं चीचिम ब्रिज के ऊपर और गहराई देखिए, सच में बहुत ऊंचाई पे है ये ब्रिज। और जब यहाँ से गाड़ी जाती है ना तो फील होता है कि ये सस्पेंशन ब्रिज है। चीचम ब्रिज आए और हैंडसेट नहीं है, तो एशिया के हाईएस्ट suspension bridge में आने का क्या फ़ायदा।